आइए दोस्तों इस प्रॉब्लम की अंडरस्टैंडिंग लेते हैं। In figure six point four four A B C and D B C are two triangles on the same base B C. If A D intersect B C at O, show that area of triangle A B C and divide by area of triangle D C B is equal to A O divide by O D. कैसे करेंगे इस टाइप की प्रॉब्लम को? सबसे पहले जो दो हमारे पास ट्रायंगल दिए हुए हैं जिनकी बातें करी गई हैं, उनका एक बारी स्ट्रक्चर को थोड़ा कलर कर लेते हैं जिससे हमें आइडिया लग जाए किस ट्रायंगल की बात करी जा रही है। देखिए ए बी सी, एक तो ये वाला ट्रायंगल है आपके लिए जिसको मैं ब्लू कलर से मार्क कर रहा हूँ, ठीक है ना। ये देखिए, ये मैंने ब्लू कलर से मार्किंग कर दी ए बी सी ट्रायंगल की, ठीक है, बहुत बढ़िया। और दूसरा जो ट्रायंगल है वो कौन सा है? वो वाला ट्रायंगल है दोस्तों आपका D B C. D B C triangle ये है, डी बी सी, ये मैंने ग्रीन कलर से मार्किंग डी बी सी की कर दी, ठीक है जी, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। ये देखिए दो चीज़ें अभी हमने यहाँ पर कर दी हैं। अब हमें क्या करना है, देखिए हमें यहाँ पर एरिया से डील करना है। एरिया का रेशो हमारे सामने दिया हुआ था। एक छोटी सी कंस्ट्रक्शन करना चाहूँगा मैं यहाँ पे। देखिए एक ये जो पॉइंट, ये जो वर्टेक्स ए है, यहाँ से एक परपेंडिकुलर लेता हूँ और बी सी लाइन के यहाँ पर एक नाइन्टी डिग्री बनाता है। इधर से डी से एक परपेंडिकुलर लेता हूँ इस तरीके से, ये यहाँ पर एक नाइन्टी डिग्री बनाता है। दोनों चीज़ें यहाँ पर नाइन्टी डिग्री एक तरीके से बनती हैं, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आप एरिया लिखिए, अब area of triangle A B C, ठीक है, इसका रेशियो बनाइए आप area of triangle D B C के साथ। तो एरिया क्या होता है एक ट्रायंगल का? Half into base, A B C triangle का बेस क्या है? B C into height. Height अभी यहाँ पर हमने बनाई थी और यहाँ पर मैं इसका नाम देना चाहूँगा, इस पॉइंट का, इसका नाम दे देते हैं P और इसका नाम दे देते हैं M, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब यहाँ पर देखिए जो परपेंडिकुलर है वो क्या है? ए पी है, ठीक है, और यहाँ पर डिवाइड कर दीजिए आप। जो डी बी सी ट्राइंगल है अगर उसके अंदर आते हैं उसका एरिया क्या होगा? हाफ इंटू बेस तो कॉमन है उसका भी, बी सी इंटू उसका जो परपेंडिकुलर है वो क्या है? डी और एम है, ठीक है। एक चीज़ हमें यहाँ से मिल जाती है, यहाँ पर देखिए हाफ से हाफ कैंसिल है, बी सी से बी सी कैंसिल है, तो ये जो इक्वेशन है क्या हो जाएगी? Area of triangle A B C divide by area of triangle D B C. क्या हो जाता है इन दोनों की एरिया? ये जो परपेंडिकुलर है ना इसका रेशियो इस इन दोनों का एरिया का रेशियो हो जाता है। ये एक इक्वेशन नंबर आप इसको यहाँ पर वन बोल दीजिए, ठीक है, बहुत बढ़िया बात है। अब देखिए अभी हमें क्या करना है, ए पी और डी एम ये जो क्या है, ये हम इस फॉर्म में हम इसको नहीं रिप्रेजेंट कर सकते। क्यों ऐसा क्यों है? क्योंकि P और M जो है ना वो हमने पॉइंट्स बनाए हैं किससे, सेल्फ कंस्ट्रक्शन से, खुद से हमने कंस्ट्रक्शन करी है तो हमने ये पॉइंट बनाया, तो इसका मतलब इस फॉर्म में हम आंसर को रिप्रेजेंट नहीं कर सकते। इसके लिए क्या करेंगे हम, इसके लिए हम देखिए दो ट्रायंगल लेते हैं। कौन कौन से दो ट्रायंगल, ए पी ओ और डी एम ओ। देखिए दो ट्रायंगल लीजिए आप, यहाँ पे एक ट्रायंगल लीजिए ए पी ओ, ठीक है, ये वाला ट्रायंगल, ठीक है ना, ये वाला ट्रायंगल जो मैंने अभी येलो से मार्क किया है, और दूसरा लीजिए ट्रायंगल डी एम और ओ, दूसरा ये वाला ट्रायंगल ले लीजिए, ये वाला ये वाला ट्रायंगल ले लीजिए जो मैंने मार्क किया है ये येलो से, ये ना लाइन बना रहा हूँ, ठीक है। ये दोनों ट्रायंगल को लेते हैं। इन दोनों ट्रायंगल में देखिए गौर कीजिएगा, एंगल P यहाँ से और एंगल M यहाँ से क्या है, बराबर है। Angle P is equal to angle M is equal to क्या है, नाइन्टी डिग्री है। ए क्राइटेरिया, एंगल क्राइटेरिया से मिलता है ये, ठीक है। दूसरी बात क्या है इनमें, दूसरी बात देखिए ए ओ और P जो है वो बराबर है किसके, ए ओ और P बराबर है किस एंगल के, डी ओ और M के। ऐसा क्यों है, इसको एंगल क्राइटेरिया बोलेंगे। ये ऐसा क्यों है, रीजन दे दीजिए इसका। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये क्या है, वर्टिकली ऑपोजिट एंगल्स हैं ये, ठीक है ना, क्योंकि देखिए दो लाइनें मिलती हैं, दो लाइनें कट होती हैं पॉइंट ओ पर और एक वर्टिकली अपोजिट एंगल ये बनाते हैं। तो यहाँ पर दो एंगल क्राइटेरिया मिल गए, थर्ड एंगल भी ऑटोमेटिकली इक्वल हो जाएगा। और आप बोलिए और आप बोलिए यहाँ पे ए ए ए सिमिलैरिटी से ये दोनों ट्रायंगल कौन कौन से, ए पी ओ और डी एम ओ क्या हो जाते हैं, सिमिलर हो जाते हैं। और अगर ये सिमिलर हो जाते हैं तो अब क्या बनाना है आपको, अब इन दोनों का, अब इन दोनों ट्रायंगल में प्रोपोर्शनल देखिए इनकी साइड से कैसे प्रोपोर्शनलिटी बनती है। एक तो आपको ए पी चाहिए, यहाँ पर इसके डी एम के प्रोपोर्शनल हो जाएगा। दूसरी चीज आपको यहाँ पे क्या चाहिए, देखिए ए ओ जो है ना वो डी ओ के प्रोपोर्शनल हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ए और डी ओ देखिए स्टैंडर्ड यहाँ पर नाम दिए हुए हैं और इसी फॉर्म में हमें आंसर देखिए निकालना था ए ओ और डी ओ के फॉर्म में। तो इसको लिख दीजिए आप यहाँ पे, कैसे लिखेंगे, A P divide by D M किसके बराबर है, ये A O divide by D O के बराबर है। ये चीज़ हमें यहाँ से किससे मिलती है, सिमिलैरिटी के रिजल्ट से प्रोपोर्शनलिटी मिलती है। इस प्रोपोर्शनलिटी से हमें ये चीज़ नज़र आती है, ठीक है। ये बात एक तो ये वाली बात हो गई। इसको आप पुट कर दीजिए in equation number one, put this in कौन सी इक्वेशन में रखनी है, इक्वेशन वन में। तो A P divide by D M की वैल्यू क्या है, A O divide by M O. A P divide by D M ये क्या हो गया, यहाँ पर इसको थोड़ा सा ऐसे कर देंगे और ये हो गया A O divide by D O, ठीक है ना, पीछे से मैंने अभी लिया है यहाँ से, ठीक है। तो देखिए इसको लिख सकते हैं यहाँ पे, फिर हम हेंस प्रूव्ड, क्या प्रूव किया है मैंने यहाँ पे कि area of triangle A B C का जो एरिया है, डिवाइड अगर मैं उसको करता हूँ किससे, ट्राइंगल डी बी सी के एरिया से, मुझे क्या मिलेगा, ए ओ मिलेगा डिवाइड बाय डी ओ मिलेगा। यही मेरे से शो करने को इन्होंने बोला था, यही मैंने यहाँ पर हेंस प्रूव कर दिया। इस तरह से दोस्तों हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं।